तो टमाटर में बहुत तरह के कीट और रोग लगते हैं जिससे फसलों को काफी नुकसान होता है जिसके बारे में किसान भाई भैनों को जानना बेहत ज़रूरी है तो चली हम देखते हैं फीचर और लेते हैं जानकारी कि टमाटर में लगने वाले कीट और रोग से उनका आपको हम विश्टाड से बताते हैं कि टामाटर में पहले हम रोग की बात करें क्योंकि रोग करण का सुरवात जैसे ही बीच से बीचला तयार करने को होता है उस परैला तो है कि जब हम टामाटर के खेती जहरकंड के परिवेश में कर रहे हैं और वा साथ के दिन में खास कर कर रहे हैं तो उस समय पहला ध्यान देने वाली बात है कि एक मुर्जा रोग करके बिमारी आता है बैक्टिरियल विल्ट करके बिमारी आता है जब भी ज्यारकंड में हम खेती करेंगे तो टमाटर में मुर्जा रोग रोधी किसमों का चुनाव करना चाहिए जो रोग के उसका लावा कि डेसी किसम में स्वन लालीमा रोग को हैं तो आप personnes समाध। में यह रोग पफुंद आएवं 500 होड़ा कवक Online के मिले जूले संक्रमणन से होता है इससे प्रभावित पौधों का निजला तना गल जाता है शुरुवात में बिमारी के लक्षण कुछ जगों में दिखाई पड़ते हैं और दो से तीन दिनों में पूरी पौधों में फैल जाते हैं टमाटर के पौधे भूरे और सूखे धबों के साथ पीली हरी दिखाई पड़ने लगती है किसान इस रोग के नियंत्रण के लिए टमाटर के बीजों को थायरम या कैप्टान तीन ग्राम प्रती किलो ग्राम बीजदर से उपचारित करके बुवाई करना चाहिए जब हम पौट साला में बिचड़ा तयार करते हैं तो अगर हम मिट्टी के बेड में मिट्टी में करते हैं तो वहाँ पर जैसे ही यंकुरन होता है उसके बाद एक डैम्पिंग औफ बिमारी आता है जड गलने सरणने का विमारी आता है उसमें फफुन नासक का अगर आप सही से परयोग करेंगे ब्लू कॉपर यारीडो मिला दवा का दो ग्राम परती लिटर के दर से अगर पानी के साथ मिला करके चार से पांद ने का एंट्राल में डालेंगे तो उससे नहीं यह अंट्राल होगा लेकिन हमारा स्लाह रहेगा कि आप जो है मिट्टी में बिच्डा नहीं तियार lines and unless there's a drink reason दो बिमारी जो है आपको अगर फसल टमाटर में लगाना है तो इसको ध्यान में रखते हुए ही हमारा टमाटर के बीज बुआए टमाटर के किस्म का चुनाओ करना चाहिए अगेती जुलसा रोग सबसे प्रमुख रोग है यह रोग अल्टर नेरिया सोलेनाई नामक का वक्से होता है जिस वजह से पत्तियां गिर जाती है यह रोग पौधों के सभी भागों में लग सकता है नियंतरन के लिए रोग ग्रस्त पौधों को जला कर नश्ट कर देना चाह यह रोग झारीए